डीडवाना राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने शुक्रवार शाम को अपनी निन्यानवेवीं वर्षगांठ की पूर्व संध्या पर शहर में पथ संचलन निकाला। पूर्व संध्या पर स्वयंसेवकों ने पूर्ण गणवेश में घोष दल के साथ शहर में पथ संचलन किया। इस संचलन में सैकड़ों स्वयंसेवक एक लय में चल रहे थे। ये दृश्य देखने लायक था। गौरतलब है कि संघ अपनी विकास यात्रा के निन्यानवे वर्ष पूरे कर चुका है और 2025 में शताब्दी वर्ष मनाया जाएगा। पथ संचलन में शहर की तीन बस्तियों के स्वयंसेवक शामिल हुए। पाड़ाया माता बस्ती, श्याम महाराज बस्ती, नागोरिया बस्ती के द्वारा सामूहिक पथ संचलन हुआ। शहर के श्याम महाराज चौक, नीमडो की गली, कुंजड़पाड़ा, कोट मोहल्ला, किताबघर गली, नागोरिया मंदिर, नरसिंह चौक, संघ कार्यालय और मुख्य स्थानों से होते हुए पथ संचलन मुख्य शाखा स्थल पर पहुंचा। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के इस पथ संचलन को देखने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। जगह जगह पुष्पवर्षा से लोगों ने स्वयंसेवकों का स्वागत किया। इस दौरान पुलिस प्रशासन के अधिकारी मय जाब्ता साथ चल रहे थे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अब अगले वर्ष शताब्दी वर्ष मनाएगा। पम बच्छराज व्यास ने जनसंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद को सुशोभित करते हुए संगठन की मजबूती के लिए काम किया था। उन्नीस सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ बासठ तक महाराष्ट्र विधान परिषद के सदस्य भी रहे। 1965 में जनसंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी बने। डीडवाना नगर में प्रथम शाखा का संचालन पम बच्छराज व्यास ने ही किया था, जो राजस्थान की पहली शाखा थी।